अब इतक आपने लोगों को अपनी समस्याओं के समधान के लिए मंत्रियों और अधिकारियों को ग्यापन देते देखा होगा लेकिन बाचपुर में जन परतिनी दियों ने एक ऐसा ग्यापन दिया है जिससे छेत के लोगों में चर्चाय बनी हुई हैं बता दे कि बाचपुर के 20 गाओं की 5,838 एकर भूमी की खरीट फरोद पर जिला अधिकारी ने रोक लगा दी थी जिसको लेकर बाचपुर में कॉंग्रस सहीट अन्य पार्टी के कारे करता सरकार और अधिकारियों की ताना शाही को लेकर लगातार प्रदाशन कर रहे हैं और अधिकारियों और मंत्रियों को ग्यापन दे रहे हैं दोनों तरफ से कोई निशकष ना निकलने पर प्रदशन कारियों ने मंदिर मज्जे चर्च और गुर्दवारे में जाकत सभी धर्मों के भगवान को ग्यापन दिया है जिसमें प्रदशन कारियों ने इश्वर से सरक सरकार और अधिकारियों को पुद्धी देनी की मांग की है वरिष्ट कॉंग्रेस नेता जगतार सिंग बाजबा ने कहा कि सरकार और अधिकारी दोनों ताना शहार रवय अपना रहे हैं जिससे परेशान होकर भगवान की शरण में आना पड़ा है उन्होंने बताए कि संदेश सरकारात्मा कैसी कोई सूचना नहीं है कि सरकार इस विशे पर गंभीर हो उसको देखते हुए आज पचास दिन पूरे हैं तो सभी सहयोगियों के मार्क दर्शन में यहां पर आज देव द्वार द्यात्रा कारा शुरू है कि जिससे कि हम पूरे मंदिर में प्रासना पत्र देने जा रहे हैं कि सरकार को सदबुद्धी मिले यहां के जनप्रणिजियों को सदबुद्धी मिले और यहां के जो हजारों परिवारों का बविश्य है वो स्रक्षित हो सके हाँ आज हम बिल्कुल भगवान के चड़नों में हमने ग्यापन आज प्रेशि जो पूरा हिटलर शाही का साशन यहां याद दिला रहा है और किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं है यहां के जनप्रणिजियों में मैं चैलेंज करता हूं यहां के जो मौझूदा मंत्री भी हैं वो फोन पर डीम को को कोई कह नहीं सकते हैं यह हलात है सरकार के निरंग कुछ स सरकार है ताना चाह सरकार है उसके खिलाब अब भगवान की शरण में हैं अब भगवान इस सरकार को सुर्वदी दी